Golden Rule of Success The more time you play, the more time you win The more time you win, the more successfully you will play जितनी जदा बार आप खेलेंगे उतने ज़्यादा जीतने के चांस आपके होंगे और जितनी जदा बार आप जीतेंगे उतनी जदा बार आप सफलता से खेलेंगे नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर अमित महिश्वरी international business trainer, corporate trainer and motivation speaker आप सभी का सवगत करता हूँ आज की informative वीडियो में Friends, direct selling industry में success पाने का सबसे पहला जो मूल मंतर है वो है ask more people to join जितने ज़्यादा लोगों से आप joining के बारे में बात करेंगे उतने ज़्यादा लोग आपके साथ आपकी direct selling downline में join करेंगे साथ ही साथ जितने ज़्यादा लोगों से आप joining की बात करेंगे आप joining की बात करने में उतने ज़्यादा सक्षम हो जाएंगे इसलिए ज़रूरी है ask more people to join ध्यान रखे अगर direct selling industry में आपको बहुत अधिक सफलता नहीं मिल पारे तो आपको केवल एक ही काम करना है अपनी presentation को double करना है मतलब जितने लोगों से आप joining की बात करते हैं उससे दुगने लोगों से आपको joining की बात करनी है and the next know the secret of law of average friends direct selling industry में joining के लिए law of average काम करता है मतलब 10 is to 6 is to 3 is to 1 जब आप 10 लोगों से मिलते हैं तो उनमें से 6 लोग आपकी business presentation को सुनने के लिए तयार होते हैं और उन 6 लोगों में से 3 लोग उस presentation में interest लेते हैं और उन 3 लोगों में से एक व्यक्ति आपके साथ आपकी team को join करता है इसलिए law of average को ज़रूर follow करें मतलब law of average को follow करते हुए अगर आपको अपने response को double करना है तो जिन लोगों को आप अगले हफते या अगले महीने मिलना चाहते हैं उनसे अभी मिलें क्योंकि law of average यहाँ पर काम करता है और जब आप ज़्याद साथ लोगों से मिलेंगे तो joining भी ज़्यादा होगी इसलिए talk to more people and go to your maximum potential एक कहावत है कि अगर खटखटा होगे तो दरवाजा ज़रूर खुलेगा और मांगोगे तो ज़रूर मिलेगा आपने कई बार सुना होगा कि first impression is the last impression for making positive impact first impression मनाने के लिए कभी दूसरा chance नहीं मिलता जब आप लोगों से बात करते हैं तो लोग पहले 25 सेकंड में ही यह observe कर लेते हैं कि आपकी financial position क्या होगी आपका level of education क्या होगा आपका mindset कैसा है आप उनके बारे में कैसा विचार रखते हैं आप life के बारे में कैसा विचार रखते हैं आपके dreams किस तरह के हैं बहुत सारे लोग आपको observe करते हैं और आपके बारे में अपने मन में एक judgment बना लेते हैं इसलिए first impression बेहतरीन बनाने के लिए अपनी presentation skills और communication skills पर ज़रूर ध्यान दे आप लोगों से मिलते हैं उनसे joining की बात करते हैं उन्हें business plan दिखाना चाहते हैं तो ऐसे मैं आपको अपने चार इर्याज पर काम करना होगा आपका face expression कैसा होना चाहिए always try to be in a smiley face हर व्यक्ती हसते मुस्कोराते व्यक्ती को देखना पसंद करता है इसलिए आपके face पर एक प्यारी से smile होने चाहिए second that is dressing sense मैं आपसे बात पुछता हूँ आप किस उपलक्ष पर कैसे कपड़े पहनते है क्या आप होली पर suit boot पहनते है नहीं न क्या आप दिवाली पर होली वाले कपड़े पहनते है नहीं न ठीक उस तरह से business meeting अगर आप करने जा रहे है किसी को plan show करने जा रहे है या plan के लिए किसी को invite कर रहे है वैसा atmosphere आपके सामने होगा और जैसा atmosphere आपके सामने होगा वैसा आपका mindset बनेगा और जिस तरह का attitude हमेशा positive होना चाहिए दूसरों के बारे में भी आपके मन में अच्छे विचार होने चाहिए तभी वो लोग आपके साथ आपकी team को join करेंगे and the fourth that is communication skills friend जितनी अच्छी बेहतरीन आपकी communication skills होंगी उतना ज्यादा प्रभावशाले तरीके से आप किसी व्यक्ति को आकरशित कर पाएंगे साथे साथ आपकी body language भी बेहतरीन होने चाहिए क्योंकि कभी भी presentation में capable words काम नहीं करते क्योंकि टेलिफोनिक conversation नहीं है यहाँ पर आपकी body language भी बहुत बेहतरीन तरीके से positive attitude दे इस तरह की होनी चाहिए and the most important thing अगर आप अपने team को build करना चाहते है अपने direct selling की team के network को develop करना चाहते है तो आपको लोगों का PMF पता होना चाहिए यह PMF क्या है primary motivating factor हर व्यक्ति का primary motivating factor अलग-अलग होता है आपको पता है लोग network marketing क्यों करते है अगर आप सोचते हैं कि लोग के बल income के लिए network marketing करते हैं तो यहाँ आप गलत हैं यहाँ पर हमें PMF पता होना बहुत जुरूरी है उनका primary motivating factor क्या है हर व्यक्ति का primary motivating factor अलग होता है, कुछ लोग income को देखकर attract होते हैं और network marketing को join करते हैं, कुछ लोग अपने time को spend करने के लिए, अपने network को build करने के लिए और अलग-लग लोगों से मिलने के लिए अप network marketing को join करते हैं, क्योंकि उनका shock होता है नएने लोगों से मिलना, बातचीत क करना, उनसे relation develop करना, कुछ लोग network marketing इसलिए करते हैं कि उन्हें कम investment में अपने बड़े dreams को पूरा करना होता है, जैसे उनका घर, उनकी गाड़ी, उनकी financial freedom और बहुत सारे tours जो network marketing में बहुत अधिक दिये जाते हैं, इसलिए लोगों के PMF को जरूर जाने, उनके PMF को जानने के बाद, उनके dreams को जानने के बाद, उनके thought process को जानने के बाद, उन्हें अपने business की presentation जरूर दिखाएं, और presentation दिखाने के बाद, उनसे बातचीत करें कि उनके मन के क्या प्रश्ण है, उनके मन में क्या उलजने हैं, वो क्या पूछना चाहते हैं, क्या जानना चाहते हैं, वो अपनी team के बारे में जानना चाते हैं, product के बारे में जानना चाते हैं, services के बारे में जानना चाते हैं, और मिलने वाले benefits के बारे में जानना चाते हैं, जब आप सही तरीके से उनके सवालों का जवाब देंगे, तो positively वो लोग आपकी team को join करेंगे, अगर आप direct selling industry में अच्छी company के अच्छे product के साथ एक अच्छी team को join करना चाहते हैं तो आप मेरी team को contact करें friends मेरे जीवन का उदेश है कि भारत के हर घर से एक सफल businessman बन सके इसलिए मैं आपके लिए लेका राता हूं business development की ये videos मेरा कोई भी informative वीडियो मिस्त ना हो उसके लिए चैनल को subscribe करें comment box में मुझको लिखकर जुरूर बताएं कि direct selling industry से related आपके मन में क्या प्रश्ण है स्वस्त रहें मस्त रहें मैं डॉक्टर अमित महिश्वरी आपके सुनरे ववश्य की कामना करता हूं जै हिंद जै भारत